नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आज हम बात करने वाले हैं कोलियस प्लांट के बारे में कि सर्दियों में इस पौधे की किस तरीके से देखभाल करनी होती है। वैसे तो सर्दियों के मौसम में सभी के गार्डन में रंग बिरंगे फूल खिले होंगे, लेकिन इस टाइम पे आप अपने कोलियस प्लांट को अनदेखा बिल्कुल ना करें, क्योंकि सर्दियों के रंग बिरंगे फूल तो कुछ ही टाइम चलते हैं, लेकिन कॉलियस प्लांट एक ऐसा प्लांट है जो पूरे साल हमारे गार्डन को कलरफुल बनाता है। तो इस टाइम पे कुछ चीज़ों का ध्यान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो हमारा जो कॉलियस प्लांट है बिल्कुल ख़राब हो जाता है और धीरे धीरे ख़राब होकर ये प्लांट मर जाता है। तो तो देखिए दोस्तों, मेरे पास भी पाँच वैरायटी के कॉलियस हैं और सभी अभी बहुत अच्छे से ग्रो कर रहे हैं। सबसे पहली जो चीज़ है वो है सनलाइट। अक्सर लोग ये गलती करते हैं, कॉलियस प्लांट को इंडोर रख देते हैं या फिर ऐसी जगह पे रख देते हैं जहाँ पे बिल्कुल भी धूप नहीं आती है, जिसके कारण उनका कॉलियस प्लांट धीरे धीरे गल के ख़राब हो जाता है। तो इस तरीके की गलती आप बिल्कुल भी ना करें। कॉलियस प्लांट दोस्तों तभी अच्छे से ग्रो करता है जब इसे कम से कम दो से तीन घंटे की धूप मिले। जब आप इसे दो से तीन घंटे की धूप में रखते हैं तभी इस पौधे की ग्रोथ अच्छी होती है, साथ ही जो पत्तियों का कलर है वो काफ़ी ज़्यादा निखर के आता है। अगर आप इस पौधे को बिल्कुल छाया वाली जगह पर रख देते हैं तो जो इनकी पत्तियों का कलर है बिल्कुल डल हो जाता है। इसलिए इस पौधे को ऐसी जगह पर रखें जहाँ पर इसे दो से तीन घंटे की धूप मिल सके। और सर्दियों के मौसम में, जैसे अभी सर्दियों का मौसम है, आप इसे पूरे दिन की धूप में भी रख सकते हैं, तो पूरे दिन की धूप में भी ये पौधा बहुत अच्छे से ग्रो करता है। दूसरी चीज़ जिसका हमें ध्यान देना है वो है वाटरिंग। अक्सर कोलियस का प्लांट ओवर वाटरिंग के कारण ख़राब हो जाता है। इस पौधे को बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है, खासकर सर्दियों के मौसम में। सर्दियों के मौसम में जो गमले की मिट्टी होती है काफ़ी देर में सूखती है। गमले की मिट्टी ऊपर से देखने में तो आपको सूखी नज़र आएगी, लेकिन जब आप मिट्टी को हल्का सा ऊपर नीचे करेंगे तो अंदर से जो मिट्टी होती है नम नज़र आती है। इसलिए पौधे को बहुत ज़्यादा पानी ना दें। आप सर्दियों के मौसम में कोलियस प्लांट को तीन से चार दिन में पानी दे सकते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा पानी देंगे तो इसकी जड़ें नीचे से सड़ने लगेंगी और पौधा धीरे धीरे पीले पड़ के ख़राब हो जाएगा। तीसरी चीज़ जिसका हमें ध्यान देना है, अभी सर्दियों के सीजन में आप कोलियस प्लांट की बहुत ज़्यादा गुड़ाई ना करें। आप सिर्फ महीने में एक बार इस प्लांट की गुड़ाई कर सकते हैं। मैंने अभी पूरे एक महीने से इस प्लांट की गुड़ाई नहीं करी हुई है, तो देखिए मिट्टी बिल्कुल सख्त नज़र आ रही है। सिर्फ आप महीने में एक बार इस प्लांट की गुड़ाई करें और जब आप गुड़ाई करते हैं तो जो इसकी मेन स्टेम है उससे दूरी पर करें। अगर आपने गमले में पौधा लगाया है तो गमले के किनारे किनारे इस तरीके से गुड़ाई करें। अगर आप बहुत ज़्यादा गहराई में इसकी गुड़ाई करेंगे तो जो रूट्स होती हैं उनके ख़राब होने का डर रहता है। चौथी चीज़ जिसका आपको ध्यान देना है, देखिए दोस्तों अभी है सर्दियों का टाइम और सर्दियों के टाइम पे ज़्यादातर जो पौधे ख़राब होते हैं वो होते हैं रात के टाइम पे जब पाला गिरता है। जो मेरे ये पौधे हैं दोस्तों, इनकी पत्तियां अभी तक एक भी पीली नहीं हुई है, ना ही जली हुई हैं। वो इसलिए क्योंकि ये पौधे मैंने जहाँ पर रखे हुए हैं इसके ऊपर है छत। यहाँ पे इन पौधों को ढाई से तीन घंटे की डायरेक्ट धूप मिलती है।
लेकिन जो रात के टाइम पे जो पाला गिरता है वो इनके ऊपर नहीं गिरता है, क्योंकि मैंने ये नीचे बरामदे में रखे हुए हैं और इनके ऊपर है छत। अगर आपने पौधे खुले में रखे हैं, खुली छत पे या फिर ऐसा जगह है जहाँ बिल्कुल खुली है और उनके ऊपर रात के टाइम पे पाला गिरता है, तो हो सकता है आपके पौधों की जो पत्तियाँ हैं वो जल सकें। आप पौधों को ऐसी जगह पे रख सकते हैं जहाँ पे रात के समय पाला ना गिरे। अगर ऐसी व्यवस्था नहीं है तो आप पौधों को एक झुंड पे रखिए या फिर दीवार के सहारे। दीवार के सहारे भी ठंड और पाले का असर कम होता है, नहीं तो अगर पौधों को एक साथ झुंड में रखा जाए तब भी पौधों पर पाले का असर कम होता है। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान देना है। इसके साथ ही एक चीज़ का हमें और ध्यान देना है, सर्दियों के मौसम में जो कोलियस प्लांट की ग्रोथ होती है वो थोड़ा सा रुक जाती है, रुकती नहीं है, थोड़ा सा स्लो हो जाती है। कोलियस प्लांट बहुत धीरे धीरे अपनी इस टाइम पे ग्रोथ करता है। इस टाइम पे आपको इस पौधे को बचाने के लिए आपको इसकी कटिंग लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कभी-कभी क्या होता है दोस्तों, हमारे पौधे काफ़ी ज़्यादा हेल्दी नज़र आते हैं, हमें लगता है कि हमारे पौधे काफ़ी ज़्यादा स्वस्थ हैं, लेकिन कभी-कभी अचानक पौधे मर जाते हैं, बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं। इसके लिए हमारे पास इनकी कटिंग होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कॉलियस प्लांट की अगर आप टाइम टाइम पे कटिंग लगाते हैं तो ये प्लांट आपके पास हमेशा बना रहेगा, कभी भी ख़त्म नहीं होगा। इसकी छोटी से छोटी कटिंग तीन से चार इंच की जो कटिंग होती है वो भी लग जाती है। कुछ बातों का ध्यान रखना होता है, खासकर सर्दी के मौसम में। वैसे तो मैं कॉलियस प्लांट की कटिंग हमेशा जिस प्लांट से कटिंग लेती हूँ उसी के साइड पे लगा देती हूँ। इस तरीके से भी कटिंग लग जाती है। लेकिन सर्दियों के मौसम में क्या होता है, जिन लोगों ने खुली जगहों पे अपने कोलियस प्लांट लगाए हुए हैं, जब आप कटिंग लगाते हैं तो इस तरीके से लगाएं। कोई भी एक पन्नी ले लें, या तो नर्सरी वाली जो ब्लैक पन्नी होती है वो ले लें। अगर वो पन्नी नहीं है तो नमकीन बिस्किट या फिर ये दूध की जो इस तरीके की थैलियाँ होती हैं उन्हें ले लें और उनके नीचे कर लें काफ़ी ज़्यादा छेद। होल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। देखिए मैंने कई सारे इसमें होल किए हुए हैं और जो ये मिट्टी है ये है पुराने गमलों की मिट्टी। जब भी आप कटिंग लगाते हैं तो उस मिट्टी में आप बहुत ज़्यादा कंपोस्ट ना डालें, कंपोस्ट डालें ही नहीं। जो पुराने गमले की यूज की हुई मिट्टी होती है उसको आप यूज करें। अगर आपके पास रेत है तो थोड़ा सा आप उस मिट्टी में रेत भी मिला सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, दस दिन पहले मैंने ये कटिंग लगाई थी और ये कटिंग बिल्कुल लग चुकी है। तो अगर आप इस तरह की पॉलीथीन में कटिंग लगाते हैं तो इसका भी एक फ़ायदा है। सर्दियों के मौसम में जब आप कटिंग लगाते हैं कॉलियस प्लांट की तो आप उस कटिंग को धूप वाली जगह पर रख सकते हैं जहां पे उसमें दो से तीन घंटे की धूप मिल सके। अगर आपने किसी बड़े गमले में कटिंग लगाई है तो बार-बार दिक्कत होती है कि आप उस गमले को इधर उधर रख सकें, क्योंकि जब रात के टाइम पे जो पाला गिरता है वो इन छोटे-छोटे जो कटिंग होती है इनको गला देता है। और अगर हमने जो कटिंग है इस तरीके की छोटी-छोटी पन्नियों में लगाई है तो इन छोटी-छोटी पन्नी को हमें इधर-उधर ले जाने में दिक्कत नहीं होती है। जैसे ही शाम होती है आप ऐसी जगह पर रख दें जहाँ पे इनके ऊपर पाला ना गिरे, या फिर आप किसी बड़े प्लांट के नीचे भी रख सकते हैं।
जहाँ पे इसके ऊपर डायरेक्ट पाले का असर ना हो। ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से इसकी एक टहनी टूट गई थी कॉलियस की, तो मैं इसकी कटिंग लगा रही हूँ। और जो ये साइड से छोटी सी इसकी ये टहनी निकली है, ये भी इतनी छोटी भी जो बस इतनी छोटी कटिंग भी इसकी लग जाती है। इस तरीके से आप इन पौधों की कटिंग लगा दीजिए, क्योंकि अगर आपके पास इसकी बहुत सारी कटिंग होंगी तो जो मेन प्लांट है कभी ख़राब भी हो जाता है, तो हमारे पास उसके छोटे-छोटे प्लांट बन जाते हैं। अब हम आखिरी में बात करते हैं फर्टिलाइज़र की, कि हमें इस प्लांट को इस टाइम पे कौन सा फर्टिलाइज़र देना है। तो देखिए दोस्तों, अभी इस टाइम पे आप इसमें कोई भी सॉलिड फर्टिलाइज़र ना दें। सॉलिड मतलब जो सूखी हुई खाद होती है, जैसे गोबर की, वर्मी कंपोस्ट या किचन कंपोस्ट, सूखी हुई खाद की अभी इसको कोई भी ज़रूरत नहीं है। सूखी हुई खाद हम इसमें देंगे फरवरी के टाइम पे, तो इस टाइम पे आप इसको कोई भी खाद ना दें। और मैंने तो जितना देखा है दोस्तों, जो कोलियस प्लांट होता है इसे बहुत ज़्यादा खाद की ज़रूरत होती ही नहीं है। अगर आप इसकी मिट्टी में बहुत ज़्यादा खाद डालते हैं तो जो इस प्लांट की स्टेम है वो नीचे से ख़राब होने लगती है, बिल्कुल ब्लैक होके ख़राब हो जाती है। तो इस टाइम पे आपको इस पौधे को कोई भी सॉलिड खाद नहीं देनी है। अगर आप लिक्विड खाद कोई देना चाहते हैं तो सिर्फ महीने में एक बार ही कोई लिक्विड खाद डालें। बार बार सर्दियों के टाइम पे आप इसमें बहुत ज़्यादा लिक्विड खाद भी ना डालें। सिर्फ महीने में एक बार ही इस टाइम पे कोई लिक्विड खाद इस पौधे के लिए काफ़ी है। अगर नहीं भी डालेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, पानी डालिए और जो इसकी मिट्टी है इसमें भी काफ़ी ज़्यादा पोषक तत्व होते हैं, वही पौधों के लिए काफ़ी रहते हैं। तो देखिए दोस्तों, अभी इस टाइम पे सुबह के साढ़े ग्यारह बज रहे हैं और मैं अपने पौधों पे कर रही हूँ पानी का स्प्रे। मुझे पौधों पे पानी का स्प्रे करना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, इससे पत्तियाँ काफ़ी ज़्यादा अच्छी और चमकदार दिखती हैं। अगर आपको भी पौधों पर स्प्रे करना अच्छा लगता है तो सर्दियों के सीज़न में एक चीज़ का ध्यान रखें कि पानी का स्प्रे कभी भी आप शाम के टाइम पर ना करें, खासकर कोलियस प्लांट में। अगर आप शाम के टाइम पर पौधों पर पानी का स्प्रे करते हैं, कई बार पानी पत्तियों के पीछे सूखता नहीं है और धीरे-धीरे पौधे पर फंगस लग सकता है। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान देना है कि पानी का स्प्रे आपको सिर्फ सुबह के टाइम पे और दिन के टाइम पे ही करना है। इस तो इन छोटी-छोटी चीज़ों का अगर आप ध्यान रखते हैं तो आपका कोलियस प्लांट सर्दियों में भी हरा भरा रहेगा और बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो इन बातों का ध्यान रखिए। अगर वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।